अधिक की साला ना आये वाले करदाताओं को अगले महने से सबसेडी वाला रसोई गया सिलेंडर नहीं मिलें फिलाल सभी परिवारों को एक साल में 14.2 किलोग्राम के 22 रसोई गया सिलेंडर करीब 420 रुपे प्रती के मुल्य पर मिलता है इसका बाजार मुल्य 608 रुपे है पेट्रोलिम मंत्रा लेने बयान में कहा कि सरकार ने समपनल लोगों को सुएच्छी कृप से सबसेडी वाली लपीजी छोड़ने तथा बाजार मुल्य पर सिलेंडर खरीदने को कहा था अभी तक 15 करोड लपीची उप भुकताओं में से 57,50,000 लोगों ने सबसेडी वालाक सिलेंडर छोड़ा है केजरीवाल ने कहा कि जेटली के लिए भाज़पा भीक मांग रही है दिल्ली के मंख्यमंतरी अर्विन केजरीवाल ने कहा कि डिडी सीये में कथित घूटाले के लिए अरुन जेटली को अब तक क्लीन चीट नहीं दी गई है केजरिवाल ने कहा कि वित्तमंत्री को निशाना बनाने के लिए आप पार्टी से भाजपा माफी के लिए लगभग भीक मांग रही है उन्होंने कहा कि दिल्दी सरगार द्वारा शुरू की गई जास सेवे भाग रहे है बाजपाने पलटवार करते हुए केजरिवाल पर हर दिन नाटक करने का आरोप लगाया केंद्रिय मंत्री प्रकाश जावडे करने कहा कि वह हर दिन नाटक करते हैं वे उबामा से भी सवाल कर सकते है केंद्र किसी आयोक के खिलाफ नहीं बिहार में रिलाइंस कंपनी के इंजिनियर की बरबर हत्या जंगल राज बन चुके बिहार में इंजिनियरों की मोतों का सिलसिला जारी है बितिरात बिहार की रिलाइंस कंपणी के क्वालिटी कंट्रोल इंजिनियर अंकित जहा की वैशाली में गला रितकर हत्या कर दी गई अंकित मुजफरनगर के रहने वाले थे पुलिस ने अग्यात लोगों के खिलाफ प्रकरन दर्श कर लिया है इससे पहले कंस्ट्रक्शन कंपणी सी एंजि के दो इंजिनियरों की पचास लाग की रंगदारी की मांग करते हुए हत्या कर दी गई थी इस आरोप में पुलिस ने सीतामणी से दो और बदमाशुकों गिरफतार कर लिया है